आपको शायद यह बात पता ही नहों कि आप एक जीनियस है आप में से अधिकतर लोग सोचते होंगे कि मेरे तो एक्जाम्स में भी अच्छे माक्स नहीं आते हैं जीनियस होना तो बहुत दूर की बात है लेकिन जीनियस का मतलब कुछ और ही होता है इस वीडियो को पूरा दे करके जीनियस बन सकता है लेकिन क्या आपको पता है साइंटिस ने ऐसे लक्षन का पता लगाया है जिससे आप जान सकते हो कि आप एक जीनियस हो या नहीं आज हम आपको ऐसे लक्षन और आदतों के बारे में बताएंगे जो अगर आप में है तो आप साइंटिफिकली एक पुद्धिमान इंसान है। इन बातों को एक्सपर्ट्स के सालों तक इंसाने दिमाग पर रिसर्च करने के बात पता चली है। तो चलिए देखते हैं ऐसे क्या संकेथ है जो आपको बताते हैं कि आपका IQ हाई है। रात को लेट सोने की आदत एक genius हमेशा हर जगछ से ज्ञान प्राप्त कनी की कोशिश करते रहता है और इस वज़ा से वो रात रात भर इंटरनेट पर कुछ न कुछ जानकारी हासिल करते रहता है जिसके वज़ा से उसका ज्ञान और भी बढ़ जाता है। इसी वज़ा से ज्यादातर जीनियस लोगों को इंसोम्या नामक एक बिमारी हो जाती है मतलब रात को लेट सोनी की आधत पहले कहा जाता था कि अगर आप लेफ्ट हैंडेड हो तो आप आगे जाके क्रिमिनल बन सकते है पर एक रिसर्च में ये पाया गया है कि जो लोग लेफ्ट हैंडेड होते हैं वो एक्चल में बहुत ज़ादा स्मार्ट और यूनीक होते हैं वो लोग इंटेलिजन तो होते ही हैं उसके साथ साथ क्रियेटिव भी होते हैं आलसी होना शायद आप इस बात को माने या ना माने लेकिन बता दे कि साइंटिस ने जब दिमाग के उपर रिसर्च किया तब ये मालुम पड़ा कि जीनियस लोग आम लोगों से काफी ज्यादा आलसी हुआ करते हैं क्योंकि साइंटिस ने इसका कारण बताते हुए कहा कि आपको खाना खाने के बाद जो एनरजी मिलती है उसका 20% एनरजी दिमाग खा लेता है जबकि एक जीनियस कुछ भी काम कर रहा होता है तो उसका दिमाग आम लोगों की दिमाग से काफी ज्यादा उर्जा खाया करता है और इसी वज़ा से जीनियस आदमी जल्दी ठक जाता है कम समाजिक होना कम सोशल होना लोगों से बाचित करने में दिक्कत होना ये सब बाते नेगितिव तो है लेकिन ये खुबिया उन लोगों में पाई जाती है जिन लोगों की दिमाग की सनरचना यूनीक होती है उनकी सोच यूनीक होती है और यही कारण है कि वो सुसाइटी में लोगों से ग बलकि हजारों रिसर्च में पता चली है कि बुद्धिमान लोग कम समाजिक होते हैं नाखुन चबाने की आदद भले ही ये आदद आपकी सेहत के लिए नुकसान दायक साबित हुई है लेकिन क्या आपको पता है कि नाखुन चबाने की आदत को कई सारी रिसर्च में एक बुद्धिमान और सर्वगुन संपन इनसान होने का लक्षन बताया गया है। इस वीडियो में बताये गए आदतों के अलावा ऐसी और भी कई सारी आदते हैं जो बताती है कि आपका IQ हाई है। अगर आपको भी ऐसी कोई आदतों के बारों में पता है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर मेंशन करें। ओके गाइस तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए। थांक्यू।